जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? स्वागत है आप सभी का आप ही के यूट्यूब चैनल ipaperclasses में। तो one of the most important दोस्तों बिग अपडेट आप सभी के लिए आ चुकी है। 2023 की पहली बड़ी भर्ती की बात करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो दोस्तों क्या हो रहा है दोस्तों, 2022 की एंडिंग हो रही है, ठीक है। तो क्या आने वाला है दोस्तों, new year, happy new year आप सभी के लिए आने वाला है, जिसमें दोस्तों आपको 31 दिसंबर का आप सभी का रिजल्ट भी आ रहा है army ordnance corps material assistant का, ठीक है। तो अब दोस्तों हम बात करते हैं इस 2023 की पहली भर्ती कौन सी होने वाली है, किसकी दोस्तों, 2023 की सबसे पहली और बड़ी भर्ती दोस्तों कौन सी होगी, जिसके दोस्तों जनवरी में आवेदन शुरू हो जाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों भर्ती प्रक्रिया कैसी होगी सारा कुछ डिस्कस किया जाएगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जितने भी स्टूडेंट्स गाइस हमारे चैनल पर नए बन रहे हैं और जो आगामी तैयारी दोस्तों प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करना चाहते हैं, जैसे आपकी दोस्तों crpf हो, आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स हो, rpf constable हो, UP police constable हो and any other all exams of competitive examination की तैयारी करना चाहते हैं तो ipaper classes चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर देना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस मैं सीधा आपको नोटिफिकेशन की तरफ लेकर चलता हूं, जो 2023 की पहली और बड़ी भर्ती होने वाली है। अब गाइस मैं इसमें बात कर लेता हूं, आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले है गाइस डेट ऑफ टाइम, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों किसकी है ये, ये है दोस्तों recruitment of the post of ASI stenographer, ASI steno and hand head constable ministerial की, ठीक है। तो डेट ऑफ जो सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन है गाइस 4 जनवरी से स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों चांसेस है कि ये दोस्तों जनवरी की पहली भर्ती है भाई, ठीक है। एंड गाइस बात करें last date application form fill करने की होगी 25/1/2023, 4 तारीख से 25 तारीख के बीच में हम फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। एडमिट कार्ड रिलीज डेट दे रखी है इन्होंने गाइस सीबीटी की, एग्जाम की एडमिट कार्ड डेट भी दे रखी है इन्होंने 15 जनवरी 2023, ठीक है। पंद्रह जनवरी सॉरी पंद्रह फरवरी 2023 को आपका एडमिट कार्ड भी आ जाएगा भाई एग्जाम का। And schedule of CBT tentative है, टेंटेटिव कितना दे रखा है अब 22 से 28 फरवरी 2023 को, ठीक है। 22 से 28 फरवरी को कब दोस्तों, 22 से 28 फरवरी तक आपके एग्ज़ाम हो जाएंगे इस वैकेंसी के। समझ में आ गया दोस्तों। तो एक अच्छी खासी वैकेंसी आप सभी के लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी आ रही है दोस्तों निकल कर। और मैं अपने सभी स्टूडेंट से कहना चाहूँगा गाइस इस वैकेंसी को फिल ज़रूर से कर देना, क्योंकि दोस्तों आपके लिए मोस्ट ऑफ दी दोस्तों एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी ये निकल के आ रही है भाई। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों किस में है ये वैकेंसी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो दोस्तों ये वैकेंसी है आपकी crpf की, ठीक है, crpf की। crpf में दोस्तों ये है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की advertisement for recruitment of ASI steno and head constable ministerial, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं दोस्तों, सारा कुछ गाइस मैं डिस्कस करा दूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल पूरा नोटिफिकेशन डिस्कस करेंगे, तो इस सेशन को आप सभी को शेयर करना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। एएसआई जो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर स्टेनो किया गाइस, इसमें दोस्तों टोटल है 143 post. And head constable ministerial में ज़्यादा ध्यान देना है आप सभी को, 1315 पोस्ट है भाई।
ठीक है, कितनी है? तेरह सौ पंद्रह पोस्ट, एक बेस्ट मौका है आप सभी के लिए। आगे हम बात कर ले गाइस, इसका पे लेवल कौन से लेवल का होने वाला है, ठीक है। पे लेवल की बात करें, पे scale guys A A S I वालों का है भाई लेवल फाइव का, एंड हेड कांस्टेबल का है लेवल फोर का। अब लेवल फाइव वाले की बात करें तो गाइस इसमें है उनतीस हज़ार से बानवे हज़ार का पे स्केल, एक धमाकेदार पे स्केल आप सभी को मिलेगा। हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ तक का पे स्केल मिलेगा। एज लिमिट अट्ठारह से पच्चीस के बीच में होनी चाहिए, ये कंपलसरी हो चुकी है, ठीक है। बाकी दोस्तों ये नोटिफिकेशन जो पीडीएफ है ना, मैं आपको telegram चैनल पर सेंड कर दूंगा, सभी telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर। आगे हम क्वालिफिकेशन की बात कर ले गाइस, ये मेन फैक्टर हो जाता है, क्वालिफिकेशन क्या होगी तो candidate must have passed intermediate ten plus two equivalent exam from any recognised board and university, university, ठीक है। क्या दोस्तों किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से आप सभी की टेन प्लस टू होनी चाहिए, ये कंफर्म है गाइस। और चार जनवरी दो हज़ार तेईस से फॉर्म अप्लाई हो रहा है भाई। चलिए दोस्तों आगे बात कर लेते हैं, ये तो सारा कुछ मैं डिस्कस कर ही चुका हूँ, ठीक है। सेशन को शेयर ज़रूर कर देना गाइस, ठीक है, सेशन को भाई सभी शेयर ज़रूर कर देना। आगे हम बात कर लेते हैं गाइस, इसमें एज लिमिट ये रही गाइस आपकी स्क्रीन पर है, अट्ठारह से पच्चीस के बीच में एज लिमिट होनी चाहिए कैंडिडेट की, ठीक है। और उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार पाँच के बीच में उसका जन्म होना चाहिए, ये भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। थोड़ा सा चेक करने के बाद गाइस नोटिफिकेशन बढ़ने के मतलब पढ़ने के बाद ही आप फॉर्म अप्लाई किया करें। ये एक दोस्तों आपके लिए पहला क्राइटेरिया है, किसी फॉर्म की तैयारी कर रहे हैं आप, उसमें मेहनत दे रहे हैं और आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए किसी कारणवश तो बहुत ही मतलब गलत हो जाता है भाई। चलिए दोस्तों एज लिमिट का रिलैक्सेशन की बात कर लेते हैं। इन्होंने दे रखा है, ये एज़ पर स्टैंडर्ड है, आप चेक कर लेना स्टैंडर्ड क्या होता है एज़ पर स्टैंडर्ड, ठीक है। चलिए दोस्तों क्योंकि ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं करेंगे, मेन मेन फैक्टर हम डिस्कस कर लेते हैं, काफ़ी बड़ा नोटिफिकेशन है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसका सीधा वो एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा भाई। सिलेक्शन प्रोसेस आप सभी के लिए जानना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। लो भाई ठीक है, ये हो गया, चलो आ रहा है धीरे धीरे। How to apply ये सारा कुछ दे रखा है गाइस, इसलिए नोटिफिकेशन पढ़ लिया करो। एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लेते हैं, एप्लीकेशन फ़ीस आप सभी के लिए ज़रूरी हो जाती है दोस्तों। एग्जामिनेशन फ़ीस सौ रुपये है for male candidate of general E W S O B C only. कहने का मतलब ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी वाले जो है ना, एक तो ओ बी सी और एक ई डब्ल्यू एस के लिए सौ रुपये है भाई, ठीक है। बाकी S C S T ex service man वालों के लिए कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। एंड फीमेल कैंडिडेट के लिए भी कोई फीस नहीं है भाई, ऑल कैटेगरी के लिए। फीमेल कैंडिडेट ओ बी सी हो या ई डब्ल्यू एस हो, फीमेल के लिए कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। बस केवल ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस वाले जो है ना, या यू आर वाले जो हैं मेल कैंडिडेट, उनके लिए सौ रुपये फीस है भाई, ठीक है, ये ध्यान रखना भाई। चलिए आगे ध्यान रख लेते हैं भाई। आगे आपका C B T one of the most important आप सभी के लिए आ चुका है। ये सी बी टी के लिए सेंटर सिटी की बात कर लेते हैं तो सेंटर सिटी के पास आपके पास तीन ऑप्शन होंगे चूज़ करने के, ठीक है। तीन ऑप्शन होंगे गाइस, तीन अपने अच्छे से चूज़ कर लेना। ये आपकी स्क्रीन पर है, काफ़ी सारी दोस्तों इन्होंने सिटीज़ दे रखी हैं, ठीक है। ये ज़्यादा टाइम लग जाएगा अगर हम इसे सारा पढ़ेंगे तो। चलो भाई, क्योंकि आगे देख लेते हैं गाइज, ये आपका एग्जामिनेशन का शेड्यूल दे रखा है इन्होंने, एग्जामिनेशन कब होगा, मतलब स्कैम ऑफ एग्जामिनेशन दे रखा है। ये है दोस्तों, examination will be consist of CBT, computer based test, skill test, physical standard test. कहने का मतलब सिलेक्शन प्रोसेस है ये। पहले आपका दोस्तों क्या होगा, सीबीटी होगा, फिर उसके बाद आपका स्किल टेस्ट होगा, फिर उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिर उसके बाद आपका डीवी होगा एंड दोस्तों डिटेल्ड मेडिकल होगा examination. All these state of examination are mandatory. Details of these paper test is follows. ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की बात कर लेते हैं भाई, सभी अटेंशन हो जाओ एक बार इस प्रोसेस को जान लो भाई। फिर दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसकी तैयारी कहाँ से करनी है, आपको बेस्ट तैयारी कहाँ से करनी पड़ेगी भाई। ठीक है, जो दोस्तों आप सिलेक्शन ले ही पाए, कंफर्म हो जाए। तो अब हम बात करते हैं सीबीटी की। सौ क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, आपको टाइम मिलेगा नब्बे मिनट यानी डेढ़ घंटा। नब्बे मिनट में सौ क्वेश्चन आपको करने हैं, एक अच्छा खासा टाइम पीरियड मिल रहा है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आगे बात कर लेते हैं गाइस, वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग होगी, ये ध्यान रखना भाई, पॉइंट टू फाइव की नेगेटिव मार्किंग होने वाली है इसमें। ठीक है, आगे देख लो, ये दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है सिलेबस इसका। ठीक है, सिलेबस दोस्तों ये है आपका, इसमें चार सेक्शन होने वाले हैं। सबसे पहले बात करें हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज ऑप्शनल है, आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज एक सेक्शन ये है। फिर है general aptitude, general intelligence and दोस्तों क्वांटिटिव एप्टीट्यूड। सारे ही पच्चीस पच्चीस नंबर के होंगे चारों सेक्शन, और नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चन करने हैं वन फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग के साथ। ये आपकी स्क्रीन पर है, negative marking is zero point two five marks. ठीक है, चलिए भाई अब आगे बात कर लेते हैं गाइस, इन्होंने नॉर्मलाइज्ड का दे रखा है, बिल्कुल marks scored by the candidate in CBT will be normalised, as such normalised score will be used to determine final merit and cut off marks. ठीक है, तो नॉर्मलाइजेशन भी हो सकता है दोस्तों, अगर आपका क्या होगा, अलग अलग शिफ्ट में पेपर हो जाता है, अगर नंबर ऑफ एप्लीकेंट ज़्यादा हो जाते हैं। The question in the CBT will be intermediate level के क्वेश्चन होंगे आप सभी के। ठीक है, ये भी ध्यान रख लेना। चलो भाई स्किल टेस्ट की बात कर लेते हैं गाइस। स्किल टेस्ट ये है दोस्तों, only those candidate who qualify in CBT shall be called for next stage of recruitment. Example के लिए skill test, PST, physical physical test हो जाएगा, डीवी मेडिकल हो गया, which will be conduct as various दोस्तों क्या crpf कंडक्ट कराएगा। ठीक है, चलिए भाई आगे, ये तो आपकी स्क्रीन पर है। ये स्किल टेस्ट दोस्तों क्या है, इसमें दे रखा है स्किल टेस्ट के लिए उन्होंने टेन मिनट में अस्सी पर वर्ड, मतलब ये जो है ना एएसआई वालों के लिए है, एएसआई वालों के लिए only for sub inspector, assistant sub inspector वालों के लिए है केवल। इन्होंने दे रखा है गाइस टेन मिनट में, जो स्टेनो वाले बच्चे हैं ना वो देख लो, अस्सी वर्ड पर मिनट माने मांगे हैं इन्होंने टेन मिनट में। ठीक है, एंड ट्रांसक्रिप्शन की बात करें टाइम पचास मिनट इन इंग्लिश फॉर पैंसठ मिनट इन हिंदी ऑन कंप्यूटर। आगे बात कर ले स्किल टेस्ट फॉर आपका हेड कांस्टेबल मिनिस्टर वालों के लिए है, English typing with minimum speed of पैंतीस वर्ड पर मिनट। ठीक है, हिंदी टाइपिंग मिनिमम तीस वर्ड पर मिनट, ये मांगा हुआ है भाई। किन के लिए है ये? हेड कांस्टेबल के लिए है और ये दोस्तों एएसआई वालों के लिए था। सारा कुछ मैंने आपको बता दिया है प्रॉपर अच्छे तरीके से। आगे दोस्तों फिजिकल टेस्ट की तरफ चलते हैं हम थोड़ा सा स्पीड से भाई, क्योंकि ज़्यादा सेशन लंबा नहीं करना है हमें। फिजिकल टेस्ट गाइस आ चुका है, physical standard test and document verification की स्किल की बात कर लेते हैं। सबसे पहले पीएसटी की बात कर लेते हैं। पीएसटी क्या होने वाला है दोस्तों, कैटेगरी देख लेना यहाँ पर, कैटेगरी ऑफ कैंडिडेट, हाइट भी दे रखी है, चेस्ट भी दे रखी है, अनएक्सपेंड और एक्सपेंड करने के बाद कितनी होनी चाहिए ये भी दे रखा है। मेल कैंडिडेट की बात कर लेते हैं दोस्तों, हाइट होनी चाहिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, मेल कैंडिडेट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए, ध्यान दे लो सभी, ठीक है दोस्तों। ये serial number two and serial number third को छोड़कर है, केवल सीरियल नंबर वन वालों के लिए है, ठीक है। तीन दे रखे हैं ना इन्होंने। चेस्ट बात कर ले मेल की सतहत्तर है, एंड एक्सपेंड, एक्सपेंड करने के बाद आप सभी को पता है पाँच सेंटीमीटर बढ़ानी होती है, आप सभी को बयासी सेंटीमीटर बैठ जाता है। पाँच सेंटीमीटर तो दोस्तों एक जर्नल है, आपको एक्सपांशन करना होगा पाँच सेंटीमीटर किसका, चेस्ट का। देन आगे बात कर लेते हैं दोस्तों candidate falling in category of Gwalior. दोस्तों ये आपकी मतलब जगह दे रखी है काफ़ी सारी, सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। जो अदर अदर कैटेगरी होती है गाइस, जनजाति वाले क्षेत्र, उनके लिए एक सौ बासठ हाइट मांगी हुई है, सतहत्तर मांगी हुई है चेस्ट, एक्सपेंडेबल बयासी है। हाइट में थोड़ा रिलैक्सेशन मिला है उनको। All candidate belonging to schedule tribes, जो एसटी वाले हैं ना, शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं, उनके लिए भी यही सेम है। जो दोस्तों आपके ये इधर एरिया वाले के लिए दे रखा है अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, एक सौ बासठ पॉइंट फाइव है एंड छिहत्तर इक्यासी, ठीक है, ये एक्सपेंडेबल है। आगे फीमेल कैंडिडेट की बात कर ले, ध्यान दे सभी फीमेल वाले जितने भी हैं ना, फीमेल कैंडिडेट के लिए आप सभी को दे रखा है इन्होंने हाइट एक सौ पचपन सेंटीमीटर मांगी हुई है, केवल एक सौ पचपन सेंटीमीटर फीमेल की है तो वो फॉर्म अप्लाई कर सकती है, उनके लिए चेस्ट का कोई मैटर नहीं करता है, आप सभी को पता है। चलिए भाई, एंड फीमेल कैंडिडेट जो दोस्तों इन एरियाज से बिलोंग करती है ना, फीमेल जो इन एरियाज से बिलोंग करती है, जो ऊपर वाले थे जैसे मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, लद्दाख हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, उनके लिए हाइट है एक सौ पचास सेंटीमीटर, ठीक है। तो एंड एसटी वालों के लिए भी एक सौ पचास ही है, आप सभी को पता है। फीमेल एसटी से जो है शेड्यूल्ड ट्राइब्स से जो है उनके लिए भी एक सौ पचास है। चलिए गाइस, ये मैंने आपको लगभग मुझे लग रहा है सारा कुछ डिस्कस कर दिया। तो गाइस सेशन को शेयर ज़रूर कर देना, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, शेयर करना आपका फ़र्ज़ बन जाता है, ठीक है। शेयर करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल तो। और अब हम बात कर लेते हैं गाइस तैयारी की। अगर दोस्तों आप crpf की तैयारी करना चाहते हैं ना, तो ipaperclasses चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। ipaperclasses को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, सारे ही बच्चे जितने भी दोस्तों crpf में इस टाइम एप्लीकेंट होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आपकी हम जीके सेक्शन, ठीक है, and reasoning section and quantitative aptitude, ठीक है, ये दोस्तों हम एकदम धमाकेदार तरीके से आप सभी का तैयार करा सकते हैं। हमारे पास एक अच्छी खासी फैकल्टी है, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों सभी बच्चे आपको दोस्तों कमेंट करना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम, अगर गाइस आप तैयारी करना चाहते हैं ना इसकी एच सी एम वाली और एस आई स्टेनो की, तो गाइस वो कमेंट कर देना मैक्सिमम टू मैक्सिमम कि हाँ सर हम रेडी हैं। देन दोस्तों हम पूरा प्रॉपर तरीके से आपके लिए शेड्यूल लेकर आएंगे। हालांकि चार तारीख से स्टार्ट हो रहा है फॉर्म फिलिंग, बट आपको अभी से तैयारी करनी पड़ेगी। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट चाहिए बस, ठीक है। अगर दोस्तों बच्चे रेडी हैं ना तो हम आपके लिए कोई कसर नहीं छोड़ेंगे, धमाकेदार तरीके से आपकी तैयारी स्टार्ट करा दी जाएगी। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Have a nice day. अपनी तैयारी को ज़ोरों शोरों से करते रहिए।